चलो तो ख़त्म कर दें 2017 को, ठीक है। तो ये हम लोग आ गए हैं लास्ट शिफ्ट पे, लास्ट पेपर पे, ठीक है। 2017 का 7 जुलाई का shift 2 का पेपर है, ये फाइनल पेपर होगा और इसके बाद 2017 कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम लोग बजाय 2018 पे जाने के पहले मैं सी एच एस एल के जितने भी पेपर्स हैं उनको कंप्लीट करा दूंगा 2017 का, क्योंकि एग्ज़ाम भी आ रहा है, सी एच एस एल का ज़्यादा नज़दीक है, ठीक है। तो सी एच एस एल पे अभी हम लोग फोकस कर देंगे और 2017 को कंप्लीट करके फिर सी एच एस एल को ही 2018 को पहले पिक कर लेंगे, सो that जिन बच्चों का एग्ज़ाम है उनको ज़्यादा हेल्प हो जाए, ठीक है। तो ये पेपर आज फिनिश करते हैं और मैं ट्राई करूँगा कि दो सेट्स सी एच एस एल के एक दिन में अपलोड हो सकें, ठीक है। चलो तो देखो पहले क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन आपके सामने है। बोल रहा है दो अंकों की कितनी ऐसी संख्याएं हैं जो सात से समाप्त होती हैं, है ना, ends in seven and are divisible by three, तीन से डिविजिबल हो। तो जीरो सेवन इस तरह से अगर दो अंकों की संख्या देख रहे हैं तो वन सेवन हो जाएगी, है ना, टू सेवन होता है। अच्छा देखो अब पहले नंबर आपको मिल गया ना, तो बस यहाँ से ही काम स्टार्ट हो जाता है। अब इसके बाद देखो अगर मैं इसमें दस जोड़ूंगा तो ये क्योंकि डिविजिबल है, दस जोड़ोगे तो रिमाइंडर कितना एक ऐड होगा, ठीक है। अगर आप बीस जोड़ोगे तो रिमाइंडर कितना ऐड होगा, फिर से प्लस वन, है ना, दस और जोड़ दिया तो दो रिमाइंडर ऐड होगा। तो आपको तीस ऐसे जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तीस जोड़ोगे तो ये कम्प्लीटली डिविजिबल हो गया, तो जो नंबर मिलेगा वो भी कम्प्लीटली डिविजिबल होगा। तो इसी तरह से आपको तीस और जोड़ना होगा तो ये आएगा एट्टी सेवन। तो आपने कहा मात्र तीन ऐसे नंबर्स हैं जो कि तीन से डिविजिबल हैं और एंड्स कहाँ पर, सेवन पे एंड होते हैं, तो तीन ऐसे नंबर्स हो गए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, बोल रहा है इफ़ वन सिक्स फाइव का स्क्वायर, एक सौ पैंसठ का जो स्क्वायर है वो two seven two two five है, तो आपको बताना अगर इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो ये कितना होगा, वन सिक्स फाइव के बराबर। तो दशमलव दो अंकों के बाद लगा दिया तो आप बोलोगे ये आएगा सिक्सटीन पॉइंट फाइव, चार अंकों के बाद लगा दिया तो ये आ गया वन पॉइंट सिक्स फाइव, और इसके पूरा दशमलव पीछे लगा दिया तो आपने कहा ये पॉइंट वन सिक्स फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक में पॉइंट वन सिक्स फाइव हो जाएगा और इसके आगे दो और, तो आपने कहा ये हो जाएगा दशमलव ज़ीरो, ठीक है, वन सिक्स फाइव, ये इतना इस तरह से आपका वैल्यू आ जाएगा। देखो चार अंकों के बाद है एक दो तीन चार, तो यहाँ आठ अंकों के बाद होना चाहिए दो चार छः, छः है तो फिर तीन अंकों के बाद आएगा, यानी कि पॉइंट वन सिक्स फाइव होगा, ठीक है। तो पॉइंट वन सिक्स फाइव होगा यहाँ पे। तो आपने कहा इसको जोड़ देते हैं तो ये sixteen point five, one point six five और पॉइंट वन सिक्स फाइव, ये आप जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, पाँच यहाँ पे आ जाएगा, छः पाँच ग्यारह के एक हासिल लगेगा एक, छः और छः बारह और एक तेरह के तीन हासिल लगेगा एक, ये हो जाएगा eighteen point three one five, ये इसका आंसर होगा।
ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। ट्वेंटी नाइन की पावर वन थर्टी सिक्स के इकाई का स्थान क्या होगा? देखो नौ की पावर में दो ही रहते हैं, नौ का स्क्वायर करो तो इक्यासी और फिर से क्यूब करो तो नौ। तो आपने बोला कि जब भी हम लोग कैसा इवन नंबर्स पावर में देखेंगे तो वन होगा, ऑड नंबर पावर होंगी तो नाइन ही रहता है। तो आइदर वन या नाइन आता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं आता है। तो आपने बोला वन थर्टी सिक्स कैसा है, इवन नंबर है, तो one will be the right answer. यहाँ पर आपको दो स्क्वायर रूट्स निकालने होते हैं। दो स्क्वायर रूट्स कैसे निकालते हैं, देखो थर्टी सेवन है, बाहर में आप सिर्फ और सिर्फ दो रखते हो तो टेन अंदर जाएगा तो हंड्रेड हो जाएगा, हंड्रेड इंटू थ्री ये कितना हो गया, थ्री हंड्रेड हो गया। अब थ्री हंड्रेड आपको बनाना है, कैसे बनाना है, दो नंबर्स के मल्टीप्लिकेशन से थ्री हंड्रेड बने सो दैट उनका सम कितना हो, थर्टी सेवन हो। इसी तरह से यहाँ पर सिक्सटी वन है प्लस यहाँ पर दो बाहर रहेगा, अंदर फोर्टीन का स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पर तीन आएगा। अब आपको यहाँ पर भी जो ये नंबर बनेगा ये इस तरह से बनाना है कि सिक्सटी वन उसका सम हो और मल्टीप्लिकेशन पे ये वैल्यू बननी चाहिए। देखो क्या क्या फैक्टर्स हो सकते हैं। थ्री हंड्रेड को मैं क्या लिख सकता हूँ, थ्री हंड्रेड की जगह पर इसको थोड़ा सा ब्रेक करते हैं तो पच्चीस गुणे चार लिख सकते हैं, है ना, और चार तीन बारह, तो पच्चीस और बारह सैंतीस हो जाएगा। तो चलो एक तो मिल गया आपको, पच्चीस और बारह मिल गया। अब क्योंकि देखो फाइनल आंसर में इसके अगर इस वैल्यू लिखूंगा तो कितना आ जाएगा, फाइव प्लस रूट ट्वेल्व, लेकिन रूट ट्वेल्व तो है नहीं, इट मीन्स यहाँ पर भी हमें ट्वेल्व बनाना है। तो ट्वेल्व बनाएंगे कैसे, देखो इसमें से सात लिखूंगा, सात लिखूंगा और दो और दो चार और तीन, तो यहाँ से बारह बन जाएगा, तो यहाँ पे फोर्टी नाइन आ जाएगा। अब देखो फोर्टी नाइन और ट्वेल्व कितना होता है, सिक्सटी वन, तो ये हमारी बात बन गई। तो आपने बोला कि यहाँ से वैल्यू आएगी फाइव प्लस रूट ट्वेल्व और माइनस साइन है यहाँ पर, तो ये वैल्यू कितनी बन जाएगी, सेवन प्लस रूट ट्वेल्व के बराबर। रूट ट्वेल्व से रूट ट्वेल्व काट दोगे, ये वैल्यू माइनस टू के बराबर इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या बोला, निम्न में से कौन सा संबंध असत्य है, गलत कौन सा है ये बताना। ठीक है, अच्छा तो पावर में वन, देखो यहाँ पे सत्ताईस है, तेरह है और सैंतालीस है। पावर में वन सिक्स है, वन थ्री है, वन टू है, तो आपको बारह ही एलसीएम दिख रहा है। तो बारह बनाओगे तो यहाँ पे पावर चार, यहाँ पे छः और यहाँ पर दो आ जाएगा। अब देखो ये जो नंबर है ना, ये आप कह सकते हो कि काफ़ी छोटा होगा, ये सबसे छोटा नंबर हो गया इनमें। क्यों सबसे छोटा हो गया, उसके पीछे रीज़न ये है कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपने पचास का स्क्वायर किया, लगभग पच्चीस सौ आया। सत्ताईस का स्क्वायर कितना होता है, आपने कहा सेवन टू नाइन, और उसका फर्दर स्क्वायर करना है। आप सोचो कितना बड़ा नंबर हो गया, काफ़ी बड़ा हो गया। अब तेरह का स्क्वायर आपको पता है वन सिक्स नाइन होता है, और इसका क्यूब करोगे तो कितना बड़ा होगा, सबसे बड़ा नंबर ये हो जाएगा, देन ये आएगा और ये जो है वो सबसे छोटा होगा। ठीक है, तो आपका क्या रिजल्ट इसी तरह का लिखा है, नहीं लिखा है। फोर्टी सेवन की पावर को सबसे बड़ा बता दिया गया है, है ना, और ये दोनों ही बोल रहे हैं कि इससे तो बड़े ही होंगे, तो ये तो बिल्कुल गलत है। तो पहला तो गलत होगा, ठीक है, पहला तो ऑप्शन में होना चाहिए, तो या तो सेकंड ऑप्शन होगा या फिर लास्ट। तो आप क्या करोगे, आप थर्ड चेक कर लो। ठीक है, थर्ड देखो क्या है, थर्ड में बोल रहा है फिफ्टी थ्री है, फिर से वही पावर कर देते हैं हम लोग, फोर्टी वन की पावर कितना चार और थर्टी सेवन की पावर सिक्स हो जाएगा। तो ये नंबर सबसे बड़ा नंबर है, देन आपका ये नंबर आएगा और ये नंबर। तो ये थर्ड रिलेशन तो सही है। अगर थर्ड रिलेशन सही है तो ऑल फॉल्स नहीं होगा, आप बोलोगे कि क्या फर्स्ट एंड सेकंड यही फॉल्स होंगे, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट तो होना ही होना है। तो यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा, असत्य कौन सा पूछ रहा है, तो फर्स्ट और second will be the right answer, ठीक है। और हम लोगों ने कैसे चेक किया, सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट से, क्योंकि फर्स्ट एक ही ऑप्शन में है और थर्ड सही है। ओके, चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है पी क्यू आर एक साथ किसी काम को छत्तीस दिनों में पूरा कर लेते हैं, एफिशिएंसी कितनी है पी क्यू आर की, तीन दो पाँच और एक छः है, तो ये इस तरह से है। आर अकेले उसी काम को आर की एफिशिएंसी एक है, नंबर ऑफ डेज डी लगेंगे तो छत्तीस छक्का दो सौ सोलह दिन उसको लग जाएगा इस काम को करने में। दो पाइप ए और बी दस और पंद्रह घंटे में एक टैंक को भर सकते हैं, ठीक है, पी और क्यू या फिर ए और बी, ठीक है, क्वेश्चन में ए और बी दिया गया। दस और पंद्रह घंटे में खाली टैंक भर सकते हैं, पाइप सी अकेला बारह घंटे में पूरी भरी टैंक को खाली कर सकता है। पहले ए और बी खोले जाते हैं, पाँच घंटे के बाद पाइप सी भी खोला जाता है। तो पाँच घंटे के लिए देखो एलसीएम ले लेते हैं साठ, ये हो गए छः, ये आ गया चार, पंद्रह चौको साठ, ठीक है। तो आपने बोला कि पाँच घंटे में कितना भर देंगे, पूरा नहीं भरेंगे भाई, पचास भर पाएंगे, ठीक है। इसके बाद पाइप सी भी खोला जाता है, पाइप सी की एफिशिएंसी कितनी है, पाँच है। तो आपने कहा छः चार दस, ये प्लस का और ये पाँच माइनस का, तो बचेगी कितनी, पाँच बचेगी। तो आपने बोला साठ में से पचास काम तो हो ही चुका है, अब जो बचा हुआ दस काम है इसके लिए कितना, दो घंटे और लगेंगे, तो डिवाइड कर दोगे तो ये दो घंटे आपका लगेगा, तो टोटल कितना आ जाएगा, आपने बोला कि टोटल दो घंटे यहाँ पर और पहले के कितने, पाँच घंटे, तो टोटल सात घंटे आपको कुल समय पूछ रहा है, seven will be the right answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। यदि दो क्रमागत छूट चालीस और साठ की दिया गया है तो चार दूनी आठ, तो ये जो छूट है कुल छूट कितनी है, बावन के बराबर है। अगला क्वेश्चन बोला है एक लेख पैंतीस परसेंट की छूट पर बेचा जाता है, यदि लेख का विक्रय मूल्य इतना है तो लेख का अंकित मूल्य क्या होगा। तो आपने कहा मार्क प्राइस कितना होगा, पैंतीस परसेंट की छूट कितनी होती है, अगर सौ की चीज़ है तो कितने में, पैंसठ में सेल हो रही है, या पाँच से काट दें, बीस की चीज़ है तो तेरह में सेल हो रही है, तो तेरह की वैल्यू इतनी है, तेरह से डिवाइड कर दोगे कितने बार जाएगा, तेरह कम तेरह बचेगा सात और दो नौ, तेरह सत्ते इक्यानवे बचेगा कितना छः, तेरह पचे पैंसठ, तो एक सौ पिछहत्तर आ गया, बीस से गुणा कर दो तो ये सत्रह दशमलव पाँच है, यहाँ पे दो सौ है, साढ़े सत्रह है, सत्रह दूनी चौंतीस और एक पैंतीस, तो ये पैंतीस सौ के बराबर आ जाएगा, ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पी क्यू आर इस अनुपात में एक व्यवसाय में निवेश करते हैं, किस अनुपात में, बारह से गुणा करो, छः चार एक, इस अनुपात में निवेश करते हैं। टोटल कितना लाभ होता है, एक सौ इक्कीस ट्रिपल जीरो का लाभ होता है। क्यू का हिस्सा क्या होगा, क्यू कहाँ पे है, बीच में। आपने कहा ये वैल्यू ग्यारह के बराबर है तो एक की वैल्यू ग्यारह हज़ार, तो चार की वैल्यू चौवालीस हज़ार के बराबर हो जाएगी। ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ।
नेक्स्ट क्वेश्चन बोला चौरानवे हज़ार रुपये को ए बी सी के बीच इस प्रकार बांटना है कि ए के भाग का बीस परसेंट, ठीक है, ए के भाग का कितना बीस परसेंट मतलब एक बटे पाँच बराबर है बी के भाग के पच्चीस परसेंट यानी एक बटे चार और सी के भाग के पंद्रह परसेंट यानी कि तीन बटे बीस के। तो आपको बताना है सी का हिस्सा क्या होगा। तो यहाँ से हम लोग डायरेक्टली ए बी और सी का रेशियो लिख सकते हैं। ये कितना आ जाएगा पाँच अनुपात चार अनुपात बीस बटे तीन, ठीक है। तो सी का भाग पूछ रहा है तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, टोटल आपको सम पता है चौरानवे हज़ार है, तो आप यहाँ पे तीन से गुणा कर लोगे तो ये हो जाएगा पंद्रह, ये हो जाएगा चार तीन बारह और ये बीस। टोटल सम कितना आ जाएगा बीस, दस तीस, दस चालीस और ये फोर्टी सेवन के बराबर, फोर्टी सेवन की वैल्यू क्वेश्चन में नाइन्टी फोर है, एक की वैल्यू दो हो जाएगी, एक की वैल्यू दो हज़ार के बराबर है तो सी की वैल्यू कितनी बीस की चालीस हज़ार के बराबर हो जाएगी। बोला सात क्रमागत विषम संख्याओं का औसत ए है, यदि अगले चार और पिछले तीन विषम संख्याओं को इन सात विषम संख्याओं में ऐड कर लिया जाए तब इन चौदह लगातार विषम संख्याओं का नया औसत क्या होगा। देखो अगर आपने अगले तीन और पिछले तीन को ऐड किया तो जो औसत है वही रहेगा, यहाँ तक बात समझ में आ गई। तो आपने बोला एक और अगर आगे का ऐड कर लिया जाएगा तो औसत में क्या चेंज आएगा, हमने कहा एक अगर विषम संख्या या एक सम संख्या इस तरह से जब हम लोग बोलते हैं और इन्हें ऐड करते हैं तो एक का चेंज आता है, तो plus one will be the right answer. अगर यहाँ पर कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स होते तो पॉइंट फाइव का चेंज आता, लेकिन क्योंकि कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स नहीं है, अंतर कितने का है, दो दो का अंतर आता है, तो इस वजह से एक आप यहाँ पर ऐड करते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, बोल रहा है average of thirty numbers is, तीस नंबर्स का एवरेज कितना है एक सौ छः है। बाद में देखा गया औसत की गणना के लिए बयासी और छत्तीस के स्थान पर आ, को लिया गया था, सही औसत क्या होगा। अब देखो आपने क्या बोला, रॉन्गली टेकन एज, ये आपने लिया था लेकिन लेना कितना था बयासी और एक सौ छत्तीस। देखो बयासी और एक सौ छत्तीस यानी कि आपने कहा संख्या कितना माइनस का दस यहाँ पर हुआ और यहाँ पर माइनस का पचास हुआ, तो ये टोटल माइनस का साठ हो जाएगा। माइनस के साठ को डिवाइड करोगे तीस से तो ये आपका वैल्यू कितना माइनस का दो आ जाएगा, तो जो आपका औसत है वो दो कम हो जाएगा, एक सौ चार will be the right answer. अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, एक दुकानदार अपने माल को क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है लेकिन 250 ग्राम वजन के लिए 225 ग्राम वजन उपयोग करता है और 250 ग्राम का दावा करता है। 25 से काट दोगे 9, 25 से काट दोगे 10, 9 से 10 जाता है, एक का प्रॉफिट है 9 पे, यानी कि 11.11। ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो गया। बोला एक आदमी दो लेख को प्रत्येक 240 पे बेचता है, एक पे वो 20 परसेंट का लाभ यानी कि 5 से 6 का लाभ होता है, दूसरे को 25 परसेंट की हानि यानी कि 4 से 3 पे जाता है। पूरे लेन देन में कुल लाभ या हानि क्या है? आपने कहा दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है तो सेलिंग प्राइस सेम कर देते हैं। तो देखो ये कितना हो गया 5 और 8, ये कितना हो जाएगा 13।
और यहाँ पर कितना हो गया, ये आप बारह और बारह कितना हो गया, चौबीस के बराबर गए। तो आपने लगभग ग्यारह रुपये का प्रॉफिट कमाया है, है ना। आ, कितना हो जाएगा, आठ है तो ये तेरह हो गया, तीन दूनी छः और छः बारह होगा, अच्छा सॉरी यहाँ पे बारह होगा, ठीक है। तो आपने कहा छः और छः बारह हो गया, तो आपने एक रुपये का लॉस कमाया, एक रुपये का लॉस है तो एक रुपये का लॉस कितने पे है, तेरह पे, तो तेरह कितना होता है, तेरह सत्ते इक्यानवे, तो सेवन पॉइंट आपका कितना परसेंट होता है, सिक्स नाइन और सिक्स एट दो पास पास वैल्यूज़ हैं, तो आपको एग्जैक्ट इसको लिखना पड़ेगा। एक बटे तेरह यानी कि सौ बटे तेरह, तो सात पर जाएगा इक्यानवे बचेगा नौ, तो तेरह नौ है, डिवाइड करोगे तो फिर से नब्बे हो जाएगा, तो तेरह पचे पैंसठ, तेरह छंग अड़सठ है ना, तो अड़सठ आएगा तो यहाँ बारह बचेगा, फिर से एक सौ बीस कर दोगे और तेरह से पहाड़ पढ़ोगे तो कितनी बार जाएगा, तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह अट्ठे एक सौ चार और तेरह नौया एक सौ सत्रह, तो नौ बार भाग जाएगा, तो seven point six nine percent ये इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो सिक्स नाइन और सिक्स एट तक दे दिया है, तो आपको बहुत नियर यानी कि करेक्ट वैल्यूज़ तक आपको अगर याद है तब तो बहुत बढ़िया है, एक बटे तेरह, क्योंकि मुझे ये सात से ही नौ बटे तेरह याद रहता है, लेकिन अगर यहाँ से वैल्यूज़ याद होती तो शायद ये सॉल्व नहीं करना पड़ता, डायरेक्टली इसका आंसर लिखा जा सकता था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, ए जो है वो बी से बीस परसेंट अधिक है, बी जो है वो सी से तीस परसेंट कम है, यानी कि ये सात है, तो आपने कहा बी की दो वैल्यू नहीं हो सकती, तो इसमें सात से गुणा करोगे और इसमें पाँच से गुणा करोगे, ये ए बी सी का रेशियो आ गया। यदि ए दो सौ दस है तो आपको बताना है सी का मान क्या होगा, कितने से गुणा किया गया भाई, इक्कीस है और यहाँ पर भी इक्कीस है, दो है यहाँ पर दस है, यानी कि पाँच से गुणा किया गया, तो यहाँ पे पाँच से गुणा कर दोगे, ये आ जाएगा ढाई सौ के बराबर। अगला क्वेश्चन है, आयत की लंबाई और चौड़ाई में क्रमशः पंद्रह परसेंट यानी कि तीन बटे बीस, तो आपने कहा बीस से हो गया तेईस, और बीस परसेंट यानी कि पाँच से छः ये वृद्धि होती है, तो आपने कहा ये हो जाएगा सौ से छः त्रिक अट्ठारह एक, छः दूनी बारह और एक तेरह, वन थर्टी एट यानी कि अड़तीस परसेंट की वृद्धि होती है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है, धारा की दिशा में एक नाव सात घंटे में पैंतीस किलोमीटर और पाँच घंटे में समान दूरी विपरीत दिशा में जा सकती है, ठीक है। देखो धारा की दिशा में अगर जाएगी तो दोनों हेल्प करेंगे, तो सात घंटे में पैंतीस यानी कि सात पना पैंतीस, तो पाँच किलोमीटर पर आवर ये उसकी स्पीड हो गई। और पाँच घंटे में समान दूरी धारा के विपरीत दिशा में जा सकती है, तो आप अगर बोलोगे कि विपरीत दिशा में जाती है तो पाँच घंटे में लगते हैं, तो यानी कि जो स्पीड होगी, यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन उल्टा है, इंग्लिश में पढ़ते हैं। पैंतीस किलोमीटर अप स्ट्रीम है ना, तो अप स्ट्रीम जो होता है वो अपोजिट होता है, तो आपने कहा यहाँ पर पाँच है और यहाँ पर क्या होता है सात है, ठीक है। हिंदी अगर गूगल से कन्वर्ट होती है तो इसी तरह से गलतियाँ हो जाती हैं। डाउन स्ट्रीम में यही चीज़ पाँच घंटे में हो जाती है, तो आपने कहा डाउन स्ट्रीम में सात है। Speed of boat in still water, तो आपने कहा सात और पाँच बारह बटे दो कर दोगे छः, ये स्पीड उसकी आ गई एक किलोमीटर पर आवर, ये आपकी धारा की स्पीड आ गई, यानी कि स्ट्रीम पानी जो बह रहा है वो कितनी तेज़ी से बह रहा है, एक किलोमीटर प्रति घंटा। और छः आपकी बोट की स्पीड है, जब साथ जाएगा तो जुड़ जाएगा, अपोजिट जाएगा तो घट जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखो 600 मीटर लंबाई की एक ट्रेन 80 सेकंड में 1000 मीटर लंबाई के एक प्लेटफॉर्म को पार करती है। तो आपने कहा टोटल कितना, सॉरी टोटल हो गया 1600 मीटर ये ट्रैवल करती है कितने में, 80 सेकंड में। तो आपने एक जीरो से एक जीरो काटा, आठ से काटा दो, आपने कहा 20 मीटर पर सेकंड ये इसकी स्पीड आ गई है ना। किलोमीटर पर आवर में पूछता तो कन्वर्ट करते हैं, जब पूछ ही नहीं रहा है तो कन्वर्ट क्यों करना है, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ जाएगा, वैसे बहत्तर आ जाता। अगला क्वेश्चन बोला राजीव ने कंपनी दो साल के चक्रवृद्धि ब्याज पर कंपनी में दो साल के चक्रवृद्धि ब्याज पर पैंतालीस रुपये निवेश किए, उसे उन्नीस सौ अस्सी रुपये का ब्याज दिया गया। ब्याज की दर क्या होगी जिस पर राजीव ने अपना पैसा निवेश किया था, ठीक है। पेड इंटरेस्ट इस बार इसको मिल गया, कितना मिल गया भाई, उन्नीस सौ अस्सी रुपये। अब देखो जब भी इंटरेस्ट पूछा जाता है तब हम लोग क्वेश्चन को कैसे करते हैं, तब हम लोग उसको एक जनरल यानी कि अगर सिंपल इंटरेस्ट पे होता तो कितना होता उस बेसिस पे करते हैं, ठीक है। तो अगर आपको रेट पूछा जाए दो साल के लिए और मैं कह रहा हूँ कि सिंपल इंटरेस्ट है कितना, उन्नीस सौ अस्सी के आसपास वैल्यू देखना, ठीक है, इससे थोड़ी सी कम वैल्यू ही बल्कि हमको देखना है। तो आपने कहा जीरो से जीरो कटेगा, दो से यहाँ पे गुणा करोगे तो नाइन्टी आर है, नाइन्टी आर की वैल्यू अब देखो ऑप्शन से ले सकते हो, अगर दस होता तो नौ सौ हो जाता, ठीक है, तो दस तो बहुत कम हो गया है ना। बीस पे आ जाओ सीधे से, बीस पे अगर मैं करूँगा तो बीस अगर होगी तो ये वैल्यू अट्ठारह सौ के बराबर होगी और ये परफेक्ट वैल्यू है क्योंकि इससे थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए और इतना ही होगा। अब देखो बीस परसेंट को हम लोग चेक करते हैं पूरा करेक्ट है कि नहीं। आपने कहा पहले वर्ष भी नौ सौ मिलता, अगले वर्ष भी नौ सौ मिलता, बीस परसेंट है ना भाई, तो एक साल में आपका कितना नौ सौ और दूसरे साल भी नौ सौ, टोटल अट्ठारह सौ मिल जाता। तो आपने बोला कि यहाँ पर एक्स्ट्रा कितना है, एक सौ अस्सी है, तो ये इसका बीस परसेंट होना चाहिए। देखो इसका बीस परसेंट कितना होगा, एक सौ अस्सी ही आएगा, यानी कि बीस परसेंट करेक्ट आंसर है। तो इस तरह से सिंपल इंटरेस्ट की रेट निकाल करके उससे हम लोग कंपाउंड इंटरेस्ट की रेट निकालते हैं, ठीक है। रेट निकालने का डायरेक्ट अगर आप मेथड सीखना चाहोगे कंपाउंड इंटरेस्ट में तो बहुत डिफिकल्ट होता है क्योंकि पावर में आता है आपका, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आपको दिया गया है बीस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से बारह हज़ार रुपये के मूलधन पर चार वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। देखो भाई चार वर्षों के लिए जो चक्रवृद्धि ब्याज होता है, और अच्छा अंतर बताना है, तो फोर सिक्स फोर वन ये आपका चक्रवृद्धि ब्याज होता है, जिसमें से ये फोर क्या होता है, साधारण ब्याज, इसको हटाना है, यही वैल्यू आपको बतानी है। तो कैसे करोगे, देखो आपने बोला बारह हज़ार रुपये है, बारह हज़ार रुपये हो गया, इसका बीस परसेंट निकालोगे तो एक जीरो इसमें कम हो जाएगा, दो से गुणा कर दोगे तो ये आ गया चौबीस सौ, इसका कोई रोल नहीं है। फिर से एक जीरो हटाओगे, दो से गुणा कर दोगे तो ये चार सौ अस्सी आ गया। फिर से एक जीरो हटेगा और दो से गुणा हो जाएगा तो ये नाइन्टी सिक्स आ गया। फिर से एक जीरो हटेगा और दो से गुणा होगा तो छियानवे का दुगना कितना होता है, वन नाइन्टी टू, तो ये नाइनटीन पॉइंट टू आ गया। तो ये आपका वैल्यू आ गया सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट के बीच का अंतर। तो इसको कैलकुलेट कर लोगे, छियानवे का गुणा आप चार से करोगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे सारी वैल्यूज़ मैं लिख रहा हूँ। पहले आएगा जीरो, आठ छः अड़तालीस के आठ, यहाँ पे आएगा चार, छः चौको चौबीस और चार अट्ठाईस, तो ये हो गया। छियानवे है, इसको अगर सौ मानूँ तो चार से गुणा करते चार सौ आता, लेकिन चार चौको सोलह कम करना पड़ेगा, तो चार सौ में सोलह कम करोगे यानी कि तीन सौ और एट्टी फोर, थ्री एट्टी फोर हो गया। और इसके बाद एक उन्नीस दशमलव दो है, तो दशमलव दो आपके एक ही ऑप्शन में है, नौ और चार तेरह भी हो रहा है, यही आपका करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है 2012 से 16 तक दो कंपनियां ए और बी की आय और व्यय दिखाती है, लाभ जो होता है वो आय माइनस व्यय है और लाभ प्रतिशत आय माइनस व्यय अपॉन में व्यय है। ठीक है, आपको सारे फॉर्मूलाज वगैरह क्वेश्चन में ही दे दिए गए हैं, मतलब बढ़िया क्वेश्चन है। ठीक है, बताना है आपको वर्ष 2013 में ए और 2016 में बी का लाभ का अनुपात क्रमशः क्या है। 2013 में ए, तो आपको लाभ बताना है ना, लाभ प्रतिशत नहीं। तो आपने कहा लाभ देखो कितना होगा, इनकम माइनस एक्सपेंडिचर करना है, तो आपने कहा इनकम माइनस एक्सपेंडिचर करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, आ, कितने जीरो हैं इसमें भाई, बीस हज़ार का यहाँ पे प्रॉफिट है। ठीक है, ये बीस हज़ार का प्रॉफिट हो गया 2013 में कंपनी ए का। ठीक है, और 2016 में कंपनी बी का, तो 2016 में कंपनी बी का इसका कितना हो गया, पचास हज़ार का प्रॉफिट है। तो 20 और 50 यानी कि 2 और 5, ये पहला क्वेश्चन का आंसर हो गया। दिए गए वर्षों में ए का औसत वार्षिक लाभ रुपए में क्या है। अब ए के सारे लाभ निकाल लो, तो आपने कहा यहाँ पर पचास हज़ार में है, यहाँ पे बीस निकाल चुके हैं, यहाँ पे कितना आ गया पच्चीस हज़ार हो गया, यहाँ पे कितना है पैंतालीस और उनचास है तो चालीस हज़ार हो गया है ना, और यहाँ पर कितना है बावन पाँच है ना, बावन लाख है, नहीं पाँच लाख पच्चीस हज़ार है, और ये कितना छः लाख है तो पिछहत्तर हज़ार हो गया। ठीक है, तो ये आपके सारे लाभ आ गए, तो इनको जोड़ दो, पिछहत्तर और पच्चीस कितना हो गया एक लाख, और पचास और चालीस नब्बे और ये दो लाख, तो दो लाख दस हज़ार आ गया। ठीक है, दो लाख दस हज़ार इतना प्रॉफिट है। औसतन अगर देखेंगे तो कितने पाँच है, पाँच से डिवाइड कर दोगे ये दो हो जाएगा, तो बयालीस हज़ार का प्रॉफिट औसतन इनको मिल रहा है। ठीक है, किस वर्ष बी का लाभ प्रतिशत सबसे ज़्यादा है। अब लाभ प्रतिशत आपको निकालना है, उसके पहले आपको लाभ निकालना पड़ेगा। तो देखो ये कितना आएगा, तीस हज़ार का यहाँ पे लाभ है, पच्चीस से बाईस, तो यहाँ यहाँ भी कितना है, यहाँ पे तो लॉस में है आई थिंक, इनकम ज़्यादा है और एक्सपेंडिचर कम है, नहीं तो ठीक तो है, तो कितना कम हो रहा है, दो लाख बीस हज़ार है, दो लाख पचास हज़ार है, हाँ तीस हज़ार है। ठीक है, और बत्तीस है तो यहाँ पे आपने कहा बीस हज़ार है, और ये कितना है तीन लाख पिचहत्तर है, तीन लाख पचास है, तो पच्चीस हज़ार का है। अब देखो यहाँ पर आपको अगर पूछा लाभ प्रतिशत सबसे ज़्यादा कब है, तो लाभ प्रतिशत देखो कैसे ज़्यादा होता है। आपने कहा जैसे फिक्स वैल्यूज़ में मैं देखूँ, आपने कहा दो से तीन गए और एक से दो गए, लाभ देखो अगर मैं जनरल एक वैल्यू बोलूँ तो लाभ दोनों ही केसेस में कितने का है, एक का।
लेकिन अगर आप एक का एक पे देखोगे तो ये हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट है, लेकिन अगर एक का दो पर देखोगे तो ये फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट है। यानी कि जिस वस्तु पर देखा जाता है लाभ, अगर वो छोटी है तो आपका लाभ प्रतिशत बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और देखो लाभ प्रतिशत देखा किस पे जाता है, व्यय पे देखा जाता है, एक्सपेंडिचर पे देखा जाता है। तो एक्सपेंडिचर सबसे कम हो जहाँ पर, वही आपका प्रॉफिट सबसे बड़ा होगा। तो आपने कहा यहाँ पर सबसे कम एक्सपेंडिचर है तो ये कितना है, तीस हज़ार का प्रॉफिट है, कितने पर, एक सौ पचास पे। तो ये वैल्यू आपकी कितनी आ गई, एक बटे पाँच, यानी कि बीस परसेंट के बराबर, ठीक है, ये आपका बीस परसेंट हो जाएगा। और बाकी तो तीस ही तीस का प्रॉफिट है। इसके बाद एक यहाँ पे प्रॉफिट पचास का है, लेकिन किस पे है, पचास के का प्रॉफिट है चार सौ पर, ठीक है। तो ये पचास के का प्रॉफिट चार सौ पर देखेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच से काटोगे आठ पंचे चालीस, एक बटे आठ कितना होता है, साढ़े बारह परसेंट। तो आपने कहा सबसे जो बड़ा प्रॉफिट मिला है वो यही वाला प्रॉफिट होगा, और ये कितना होगा 2012 में, ठीक है। तो 2012 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बोला यदि ए की आय और व्यय समान दर से 2016 से बढ़कर 2017 में, 2015 से बढ़कर 2016 में, तब 2017 इंग्लिश में पढ़ लेते हैं। बोला income and expenditure of A increases in by the same rate in 2017 over 2016 as they did in 2016 over 2015। तो आपको बताना है प्रॉफिट परसेंटेज अप्रॉक्सीमेट क्या होगा। अब देखो ये क्वेश्चन बढ़िया क्वेश्चन बन रहा है। देखो आपको पहले तो यहाँ पर वैल्यूज़ को देखना होगा। ए के बारे में बात कर रहे हैं और बोल रहा है 2015 से 2016 में जिस रेट से बढ़ा है उसी रेट से अगर इनकम एक्सपेंडिचर बढ़ता है तो प्रॉफिट परसेंटेज 2017 में क्या होगा। अब आपको 17 की वैल्यूज़ तो पता ही नहीं है, तो 17 की वैल्यू यहाँ से ही आपको बनानी है। देखो यहाँ पे मैं वैल्यूज़ लिख रहा हूँ, 2015 में कितना है, 490 है, ठीक है। आगे के तीन जीरो मैं हटा रहा हूँ, ठीक है, तीन जीरो जो है इनको नहीं ले रहा हूँ, 490 यहाँ पे लिख रहा हूँ, यहाँ पे 450 है, ठीक है, ये आपका 450 के बराबर हो गया। ये आपकी इनकम है, ये आपकी एक्सपेंडिचर है। 2016 में ये वैल्यू क्या हो जा रही है, बढ़ जा रही है, कितनी हो जा रही है, ये 610 हो जा रही है, और ये कितनी हो जा रही है, 525, ठीक है। एक बार चेक कर लेते हैं, ये 610 नहीं है, सॉरी 6 है और ये 525 है, ठीक है। तो आपने बोला कि यहाँ तक वैल्यूज़, यहाँ तक क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा है, यहाँ तक कुछ है ही नहीं क्वेश्चन में, यहाँ तक तो क्वेश्चन आसान है। इनकम एक्सपेंडिचर आपको दिया गया। अब देखो क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है वो समझ लो। बोला 2015 से 2016 में जो इंक्रीज होने का रेट है, जिस रेट से बढ़ रहा है, उसी रेट से अगर 2017 तक भी बढ़ेगा तो यहाँ पर भी कुछ इनकम आएगा, यहाँ भी कुछ एक्सपेंडिचर आएगा, है ना। तो ये जो वैल्यू आएगी आपको बताना है, इससे आपको डिफरेंस निकालना है तो वो प्रॉफिट होगा, उसके अपॉन में एक्सपेंडिचर लिखाना है तो बताना है लाभ प्रतिशत क्या होगा। ये आपका क्वेश्चन है। देखो काफ़ी अच्छा खासा क्वेश्चन बना दिया गया है।
ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग रेशियो कैसे निकालेंगे भाई, देखो तो ये वैल्यू जो है आपका, इन दोनों में कुछ खास रेशियो भी नहीं है कि कटता हुआ चला जाए, यहाँ पर तो फिर भी थोड़ा सा कुछ बन रहा है, है ना। तो इसको ही पहले कर लेते हैं। देखो तो एक्सपेंडिचर कितना आ जाएगा, अपने का साढ़े चार सौ है, पाँच सौ पच्चीस है, तो ये वैल्यू आपकी कितनी बन जाएगी, अपने का बढ़ रहा है, कितने से बढ़ रहा है, लगभग पिछहत्तर से बढ़ा है, है ना, पचास और पच्चीस पिछहत्तर हो गया, तो पिछहत्तर बढ़ा है साढ़े चार सौ में। तो इसका अगर मैं रेशियो ही लिख लूँ कि कितना रेशियो बढ़ा, तो आप पंद्रह से काटोगे, पंद्रह पच्चीस पिछहत्तर, पंद्रह तीन पैंतालीस, तो पाँच बटे तीस, पाँच से काट दोगे तो एक बटे छः, ठीक है। तो वन बाई सिक्स इसका वैल्यू बढ़ा है, है ना। साढ़े चार सौ का अगर आप एक बटे छः निकालोगे तो ये कितना आ जाएगा आपका, पिछहत्तर के बराबर आ जाएगा, है ना। निकाल के चाहे देख लो, दो से काट दोगे तो पाँच आएगा, तीन से काटोगे पंद्रह आएगा, पंद्रह पच्चीस पिछहत्तर, ठीक है। तो ये एक बटे छः आपकी वैल्यू आ गई है। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, इसका भी, अ, इस वाले वैल्यू का भी एक बटे छः निकालना पड़ेगा, किसका, पाँच सौ पच्चीस का। तो इसका एक बटे छः निकालोगे तो बटे में तो दो है तो कटेगा नहीं, तीन कट जाएगा, तीन से काटोगे तो कितना आएगा, तीन से काटोगे तो एक बार जाएगा, दो सात त्रिक इक्कीस का एक और यहाँ पे पंद्रह, तो एक सौ पिछहत्तर आ गया। अब बटे में दो कर दोगे तो पिछहत्तर का बटे में दो करोगे तो कितना आएगा, एक सौ सत्तर होता तो पिचासी हो जाता, ठीक है, और ढाई है तो सत्तासी दशमलव पाँच, ये इसमें बढ़ेगा। तो सत्तासी दशमलव पाँच बढ़ाओगे तो कितना आएगा, दशमलव पाँच तो अलग ही हो जाएगा, सात और पाँच बारह के दो हासिल लगेगा एक, आठ दो दस और एक ग्यारह, और ये हो जाएगा सिक्स, ठीक है। तो ये आपकी वैल्यू आ जाएगी six one two point five, ये एक्सपेंडिचर आ गया, ठीक है। आगे एक हज़ार है, लेकिन क्योंकि हमें प्रतिशत बताना है तो वो तो कट ही जाना है, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। तो आपने कहा ये एक्सपेंडिचर है दो हज़ार सत्रह का। अब देखो इनकम कितनी होगी, चार सौ नब्बे से साठ पे गए तो कितना, एक सौ दस का आपने इंक्रीज़ किया है, एक सौ दस का इंक्रीज़ है उनचास पे, ये आपका रेशियो आ गया है ना, चार सौ नब्बे पे या ग्यारह बटे उनचास। तो आपको छः सौ की भी यही वैल्यू निकालनी है और इसी को ही आपको छः सौ में जोड़ देना है। तो छः सौ की ये वैल्यू निकालूंगा तो कितना आएगा भाई, फोर्टी नाइन है, कुछ कट ही नहीं रहा है। देखो छाछठ सौ मान लेते हैं और डिवाइड करते हैं उनचास से, तो उनचास से डिवाइड कर दोगे कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा, यहाँ पर बचेगा पचास है तो सोलह और एक सत्रह हो गया, वन सेवन एक जीरो लगा दिया, ठीक है। तो एक सौ सत्तर हो गया, पचास से तीन बार जाएगा तो वन फोर्टी सेवन होगा और यहाँ पर बीस और तीन ये तेईस हो जाएगा, तो दो सौ तीस आ गया। अब देखो कितनी बार जाएगा, पचास था पाँच बार जाता तो पाँच बार नहीं जाएगा, चार बार जाएगा, है ना। तो चार बार जाएगा तो कितना आएगा, ये वैल्यू आ जाएगी वन नाइन्टी सिक्स, है ना। तो वन नाइन्टी सिक्स तक जाएगा और यहाँ पर तीस और चार आपका चौंतीस बचेगा। तो अभी भी अगर मैं दशमलव लगाऊंगा तो सात बार अप्रॉक्सीमेट वैल्यू, सात पन्ना पैंतीस होता है तीन सौ पचास, तो थ्री फोर्टी थ्री के अप्रॉक्स जाएगा। तो सात बार मैं इसको one thirty four point seven इतना लिख सकता हूँ, ठीक है। तो ये वैल्यू कितनी आ गई, वन थर्टी फोर। अब अप्रॉक्सीमेट ले लेते हैं, है ना, पॉइंट सेवन है तो वन थर्टी फोर ले लें, या आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो पॉइंट सेवन, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, सात सौ चौंतीस। अब देखो आपके पास जो वैल्यू आई है वो कितनी आई, सात सौ चौंतीस क्या हो गई इनकम, और ये इतना आपका एक्सपेंडिचर है, तो इसका अंतर निकालोगे, काफ़ी कैलकुलेशन हो रही है इस क्वेश्चन में, तो ये आ जाएगा एक सौ कितना चौंतीस है, तो ये हो जाएगा कितना दो दो, एक सौ बाईस। एक सौ बाईस का आपको प्रॉफिट है, दशमलव अब दो नहीं लिख रहा हूँ मैं, और ये कितने पर है छः सौ बारह पे, तो एक सौ बाईस का प्रॉफिट है छः सौ बारह पे, तो ये जो वैल्यू है अप्रॉक्सीमेट अगर आप देखोगे तो बारह पंचे साठ होता है, है ना, पाँच से अगर मैं गुणा करूँ तो कितनी बार जाएगा, है ना, बारह पंचे साठ यानी कि छः सौ के बराबर, और पाँच से गुणा करोगे दो में तो ये दस आ जाएगा। तो एग्जैक्ट ये वैल्यू एक बटे पाँच का रेशियो शो करना चाह रही है, तो एक बटे पाँच करोगे तो ये कितना होता है एग्जैक्टली बीस परसेंट के बराबर, ये अनुमानित इसका लाभ प्रतिशत होगा। ठीक है, चलो काफ़ी झमेलेदार क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया आपने। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन पे आ जाओ। बोल रहा है एक घन का आयतन सत्रह सौ अट्ठाईस सेंटीमीटर क्यूब है, तो ये इसकी साइड हो जाएगी कितनी बारह, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होता है सिक्स ए स्क्वायर, तो बारह का स्क्वायर वन फोर्टी फोर और उसमें से छः से गुणा कर दोगे तो अगर बारह से ही गुणा हो जाता तो कितना होता वन सेवन टू एट, लेकिन आपको इसका हाफ कर देना है तो हाफ इसका कर दोगे भाई, दो से डिवाइड कर दोगे तो कितना आ जाएगा संपूर्ण घन का, what is the total surface area of the cube, तो सिक्स ए स्क्वायर होता है, तो ए का स्क्वायर करोगे वन फोर्टी फोर, तो इसका हाफ करना है आपको, तो अट्ठाईस का आधा कितना होता है, अ, दो से काटते चले जाओ, आठ बार जाएगा, आठ एक ही ऑप्शन में, यही आंसर हो गया है ना, और आठ का इसका डबल भी करना इतना ही हो जाएगा। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। बोल रहा है पंद्रह रूट तीन सेंटीमीटर के सबसे लंबा छड़ जिससे घनाकार कमरे में रखा जा सकता है, ये ए रूट थ्री होता है, तो ए रूट थ्री की वैल्यू कितनी है फिफ्टीन रूट थ्री, तो आपने बोला रूट थ्री से रूट थ्री कट गया, ये घन की साइड आ गई। पंद्रह का क्यूब कितना होता है थ्री थ्री सेवन फाइव के बराबर। अच्छा देखो पंद्रह का क्यूब आप ऐसे भी समझ सकते हो, बारह का क्यूब कितना होता है सत्रह सौ अट्ठाईस, तो इससे तो बड़ा ही होगा, तो सत्रह सौ अट्ठाईस से बड़ा वैल्यू एक ही आपको दिख रहा है, यही इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आपको घन का आयतन बताना था, ये क्वेश्चन हो गया। अगला क्वेश्चन देखो क्या है, अर्ध गोले की तुलना में गोले की त्रिज्या तीन गुनी है। ठीक है, अर्ध गोले की तुलना में अगर इसकी रेडियस आर है तो जो गोला है उसकी रेडियस कितनी है तीन गुनी, यानी कि थ्री आर के बराबर है। तब क्रमशः उनके आयतन का अनुपात क्या होगा, तो इसका आयतन कितना होता है two by three pi r cube, और इसका कितना होता है, इसका आप ऊपर लिख लो क्योंकि बड़ी वैल्यूज बड़ी साइड है, तो ये होता है four by three pi r cube करोगे तो तीन का क्यूब सत्ताईस आर क्यूब हो जाएगा। तो pi by three pi by three cut जाएगा, आर क्यूब से आर क्यूब कट जाएगा, दो से काटोगे दो, तो चौवन रेशियो वन, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है दो बेलन के आयतन का अनुपात। ठीक है, आयतन का अनुपात होता है क्या, pi r one square h one और pi r two square h two, है ना, पाई आर स्क्वायर एच होता है, फोर और वन के बराबर है। ऊंचाई का अनुपात एक और चार है, ऊंचाई का अनुपात एक और चार कर दिया तो पाई से पाई कट जाएगा, वन बाई फोर है, फोर इस साइड आ जाएगा, तो ये आर वन का स्क्वायर और are to का स्क्वायर कितना हो जाएगा सोलह अनुपात एक, तो त्रिज्या का अनुपात कितना होगा, तो ये चार और एक के बराबर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, एक शंकु की ऊंचाई 12 सेंटीमीटर है, इसके आधार की त्रिज्या 3 सेंटीमीटर। शंकु को अपने आधार से समानांतर तल द्वारा दो भागों में काटा जाता है, जिससे कि दोनों भागों की ऊंचाई आपकी सेम रहे। इसी तरह का क्वेश्चन मैंने आपको अभी एक पिरामिड का भी कराया था, ठीक है। तो सेम टाइप से ही आपका क्वेश्चन, ये आपकी हाइट वन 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 हो गई है ना, और अगर मैं हाइट शंकु के सेंस में देखूंगा तो वन टू और ये थ्री हो जाएगी, ठीक है। तो बोल रहा है ऊपरी भाग निचले भाग के आयतन का क्रमशः अनुपात क्या होगा। कौन सा भाग आपको बताना है, ऊपरी भाग ये वाला और सबसे निचला भाग, है ना, volume of upper part and lower part respectively. तो आपने कहा इतने इतने का ये आपको बताना है। देखो अगर मैं कंप्लीट इस तरह से जो शंकु फॉर्म होंगे इनका वॉल्यूम बताऊंगा तो इसका वन होगा, इतने पूरे पार्ट का इस तरह का इसका आठ हो जाएगा, और इस पूरे पार्ट का तीन का क्यूब सत्ताईस होगा, ठीक है। तो इस रेशियो में होगा। तो सबसे ऊपर वाले का कितना होगा, एक होगा, और यहाँ का कितना होगा, आठ होगा। तो आठ इसमें से अगर आप घटा दोगे तो ये कितना आएगा, ये एक और उन्नीस हो जाएगा, किसका, सबसे ऊपरी भाग और सबसे निचले भाग का, ठीक है। What is ratio volume of the cut into two parts. अच्छा तीन पार्ट्स नहीं है भाई, तीन पार्ट्स नहीं है, यहाँ पे मैंने तीन पार्ट्स कर दिए हैं, तीन पार्ट्स नहीं, दो ही पार्ट्स हैं। तो दो पार्ट्स हैं तो आपका ऊपर का जितना पार्ट था उतना ही से आंसर आ जाएगा। तो ये आपका एक हो गया, ये आपका ये एक और ये आपका दो हो गया। तो यहाँ से ऊपरी पार्ट का एक आएगा और निचले टोटल का आठ आता, लेकिन इतने पार्ट का पूछा तो ये सेवन हो जाएगा। तो वन रेशियो सेवन ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर आपसे तीन पार्ट्स में बोलता और ऊपर और सबसे निचले हिस्से का रेशियो पूछता तो वन और सत्ताईस में से आठ घटा दोगे तो कितना, एक और उन्नीस, ये आपका आंसर होता, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। यदि x प्लस फोर इसका गुणनखंड है तो x की वैल्यू माइनस चार इसमें सेटिस्फाई करेगी। माइनस चार रखोगे तो चार चौको सोलह, सोलह बत्तीस सोलह तीन अड़तालीस, और इसमें आठ जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा, छप्पन। और इसमें माइनस फोर एक्स, ये माइनस फोर के, ये जीरो के बराबर होना चाहिए, तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चौदह चौको छप्पन, है ना। तो के का मान कितना आएगा, फोर्टीन के बराबर आएगा, माइनस फोर्टीन नहीं आएगा। X plus y plus z अगर ज़ीरो के बराबर है तो आपको बताना है x y y z z x upon में x square plus y square plus z square का मान क्या होगा। कैसे कर सकते हैं इसको, अगर मैं इसका स्क्वायर लिखना चाहूँ तो स्क्वायर लिखूंगा तो कितना आएगा, x square y square z square plus two times x y y z z x के बराबर, और ये किसके बराबर होगा, ज़ीरो के बराबर। तो यहाँ से मैं अगर x y y z z x की वैल्यू लिखना चाहूँ तो वो कितनी होती है, माइनस में x square y square z square और बाई टू आ जाएगा। तो ये वैल्यू आ जाएगी x y y z z x की minus one by two x square plus y square plus z square. तो यहाँ से ये कट जाएगा पूरा पूरा, माइनस वन बाई टू, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, ए प्लस फोर का जो क्यूब है वो इसके बराबर है।
तो यहाँ पर के का मान बताना है, तो भाई देखो ए का क्यूब किया प्लस थ्री, यहाँ पे क्या है ए का स्क्वायर है तो यहाँ पे चार आ गया है, तो इस बार तीन गुणे चार का स्क्वायर होगा तो ए आएगा, तो चार का स्क्वायर सोलह, सोलह बत्तीस सोलह तीन अड़तालीस, तो फोर्टी एट ये इसका कॉफिशिएंट होगा ए का, ठीक है। यही क्वेश्चन पूछ रहा है। X plus one upon x square के मान वैल्यू पाँच है, तो x plus one upon x की वैल्यू कितनी आएगी, रूट पाँच, तो के क्यूब माइनस थ्री के, तो five root five minus three root five, तो ये टू रूट फाइव के बराबर हो जाएगा। के क्यूब माइनस थ्री के, ये आपको ध्यान रखना है, फॉर्मूलाज हैं। X plus one upon x का मान कितना है, चार चौको सोलह और एक सत्रह बटे चार, तो आपको क्यूब की वैल्यू बतानी है, फिर से के क्यूब माइनस थ्री के कर दोगे। अब यहाँ पर के का क्यूब तो आपको पता ही नहीं है क्योंकि सत्रह है, सत्रह का स्क्वायर अपॉन में चार सोलह चौको चौंसठ हो गया, माइनस थ्री के करोगे तो तीन गुणे सत्रह बटे चार ये आएगा। एलसीएम ले लो, देखो जो कॉमन है उसको डायरेक्टली अलग कर लो, सत्रह बटे में चार ये कॉमन है, तो यहाँ पे कितना बच रहा है सत्रह का स्क्वायर बटे में चार कॉमन लोगे तो सोलह बचेगा, सोलह एलसीएम ले लो, ठीक है, यहाँ पे बटे में एक बचेगा, ठीक है, सत्रह बटे मैं आपको ये कर रहा हूँ, तो आपने कहा सोलह सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा, तो यहाँ पर ये आएगा सत्रह का स्क्वायर कितना होता है टू एट्टी नाइन, इसमें से फोर्टी एट आप घटा दोगे तो ये आएगा एक, आठ में से चार जाएगा चार, तो टू फोर्टी वन अपॉन में सिक्सटीन आ जाएगा। तो टू फोर्टी वन है, सात से गुणा होगा तो यहाँ पर सात बनेगा और सोलह चौको चौंसठ, तो चौंसठ आना चाहिए और सात आना चाहिए, ये आपका आंसर होगा, ठीक है। सत्रह कम सत्रह एक आ जाएगा, सत्रह चौको अड़सठ और एक, तो ये नाइन भी बन रहा है, ठीक है, तो ये आपका करेक्ट आंसर है। बाकी पूरा चेक करना चाहो तो आप कर सकते हो, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। पी क्यू पी आर पैंतालीस सेंटीमीटर है, क्यू आर बहत्तर सेंटीमीटर की भुजा के साथ पी क्यू आर एक समद्विबाहु त्रिभुज है, ठीक है। पी ऊपर होगा तो अभी पी क्यू और पी आर बराबर कर लेते हैं, ये हो गया फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव, ये आपका सेवेंटी टू है, ठीक है। तो पी क्यू आर एक समद्विबाहु त्रिभुज है, पी एन जो है क्यू आर की मध्यस्थ रेखा है, तो मध्यस्थ रेखा हो, एंगल बाइसेक्टर हो, ये सारी ही चीज़ें क्या हो जाएंगी, बराबर हो जाएंगी, ठीक है। तो आपको बताना है पी एन की लेंथ, तो पी एन की लेंथ बतानी है तो बहत्तर का कर दोगे, ये हो गया छत्तीस, छत्तीस और पैंतालीस है, क्या कॉमन है, नौ कॉमन है, नौ चौको छत्तीस, नौ पन्ना पैंतालीस, नौ त्रिक सत्ताईस, तो ये आपकी लेंथ आ गई, ठीक है। अगला क्वेश्चन पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला दिए गए आकृति में बी ए सी ये वाला एंगल कितना है, सेवेंटी डिग्री है, ए सी बी ये वाला एंगल कितना है, फोर्टी फाइव डिग्री है, D E A, D E A बाहरी एंगल आपको दिया गया है वन फोर्टी डिग्री, तो अंदरी कितना हो जाएगा, ये चालीस हो जाएगा। अच्छा क्या पूछ रहा है, B D E, B D E ये वाला एंगल आपको फाइंड आउट करना है। आपने कहा ये सत्तर है तो ये कितना है, पैंतालीस है, तो सत्तर और पैंतालीस हो गया तो ये कितना आएगा, आपने कहा ये वैल्यू एक सौ अस्सी में से घटा दोगे, एक सौ दस, एक सौ पंद्रह है, अस्सी में से पंद्रह घटाओगे तो पैंसठ आ जाएगा, है ना। तो आपने कहा ये वैल्यू पैंसठ होगी, अगर ये पैंसठ होगी तो इन दोनों के सम के बराबर होगी। आपने कहा ये चालीस है तो ये पच्चीस के बराबर होना चाहिए, तो ये इसका पच्चीस डिग्री करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बोल रहा है एक त्रिभुज एबीसी का केंद्रक जी है, ए बी सी का केंद्रक जो है वो जी है, तो बी जी आपको दिया गया है 9 है, तो बी ई की लेंथ बतानी है। आपने कहा दो अनुपात एक में ब्रेक करता है हमेशा, जो जी होता है सेंट्रॉइड 2 और 1 पे ब्रेक करता है। 2 की वैल्यू अगर 9 है तो 1 की वैल्यू साढ़े चार, तो टोटल की लेंथ अगर आपसे पूछ रहा है तो 9 और 4 13.5 के बराबर होगा। अगला क्वेश्चन है, ये एक कोण है, दूसरा कोण है, तीसरा कोण है, टू वाई का मान बताना है, तीनों का सम कर दो तो कितना आएगा फोर वाई और बाईस और चौदह छत्तीस, और ये भी छत्तीस है तो ये जीरो हो गया, तो वन एट्टी के बराबर हो गया, तो टू वाई का मान नाइन्टी के बराबर हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है P Q R S, P Q R S ये वाला आपका कैसा है, पैरेललोग्राम है, समानांतर चतुर्भुज है। ठीक है, पैरेललोग्राम है, U is the mid point of Q R, Q R की मध्य बिंदु यू है तो यू आपका यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, आगे आपको बताया जा रहा है पी क्यू की लेंथ दी गई है, ये आपको 4 के बराबर दी गई है। अच्छा, अगर ये आपकी 4 के बराबर है तो आपसे पी टी का मान, यानी कि बेसिकली आपको ये वाली लेंथ फाइंड आउट करनी है। अब ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ठीक है, अ, ये क्वेश्चन आपका आई थिंक रिपीट भी हुआ है एक दो बार, अलग-अलग तरीके से रिपीट हुआ है। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ध्यान से आपको देखना है। इस फिगर को मैं यहाँ पर फिर से बना रहा हूँ, ठीक है, फिर से बना रहा हूँ। और अब देखो, क्योंकि ये लोग क्लियरली फिगर नहीं बनाते, वरना आप देख करके ही समझ जाओगे। मैं फिगर को क्लियरली बना रहा हूँ, आप देखना और समझने की कोशिश करना, ठीक है। ये आपका कुछ इस तरह से पैरेललोग्राम था, ठीक है। यहाँ पे पैरेललोग्राम क्या होता है उसकी कुछ कुछ प्रॉपर्टीज आपको पता ही होंगी कि आमने सामने की जो भुजाएं होती हैं उनकी लेंथ भी समान होती है, यानी कि अगर ये 4 गिवन है तो ये भी 4 होगा। दूसरी चीज़, ये वाली जो पैरेलल साइड्स होती हैं ये भी उसी तरह से होती हैं कि एक दूसरे के पैरेलल होंगी, प्लस पैरेलल होने के साथ साथ लेंथ भी इक्वल रहती है। आयत का ही आप ये समझ लो, आयत को थोड़ा सा इसे घुमा दिया जाए, ठीक है। तो आपने कहा इसका मिड पॉइंट यहाँ पर आ गया, अगर इसका मिड पॉइंट यहाँ कहीं पर है तो मैं इसको इस तरह से जोड़ दूँ, ठीक है। और अब क्योंकि ये साइड इसी तरह से एक्सटेंड करी गई तो ये इस तरह से मैंने इसको बढ़ा दिया, ठीक है। देखो, सिर्फ और सिर्फ प्रॉपर फिगर बनाने से ही आप हो सकता है गेस कर पाएँ, और नहीं गेस कर पा रहे हैं तो अभी मैं आपको प्रूफ भी कर दूंगा। अब देखो होता क्या है, क्योंकि ये वाली जो साइड है, ठीक है, जिसको आपने एक्सटेंड किया है, है ना, ये वाली साइड और ये वाली साइड, ये दोनों, ये आपकी क्या है, ये इसी की पैरेलल लाइन है, है ना, ये इसकी पैरेलल लाइन है, और ये क्योंकि इसके पैरेलल होती है तो आप कह सकते हो कि ये इसके भी पैरेलल होगी, ठीक है। तो आपकी ऊपर वाली जो लाइन है वो नीचे वाली लाइन के पैरेलल होगी, पहली चीज़, ठीक है। दूसरी, आपने कहा कि ये जो एंगल होगा ये इसके बराबर होगा, ये एंगल इसके बराबर होगा। प्लस आपको यहाँ पर एक जेड फॉर्म होता हुआ दिख रहा है। आपने कहा जेड में अगर दो पैरेलल लाइंस के बीच में है तो ये एंगल इसके हमेशा बराबर होता है, तो आपने कहा ये वाला जो एंगल होगा ये इस वाले एंगल के बराबर होगा। दो एंगल इक्वल हो गए तो तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली इक्वल होगा ही होगा, ठीक है। प्लस आपने बोला कि ये वाली जो लेंथ होगी, अब ये वाली लेंथ और इनमें अगर रिलेशन मिल जाए तो बात बन जाएगी।
तो देखो यहाँ पर ये बोला गया है कि ये मिड पॉइंट है। अगर ये मिड पॉइंट है तो इट मीन्स, जिसको मैं रेड कर रहा हूँ उसको देखना आप लोग, ये वाली जो लेंथ है और ये वाली लेंथ आपस में इक्वल है। तो अगर दो सिमिलर ट्रायंगल्स में अगर दो लेंथ आपस में इक्वल हैं तो बची हुई लेंथ भी आपस में इक्वल होगी, यानी कि ये इसके बराबर होगी और इसकी जो लेंथ होगी वो इसके बराबर होगी, यानी कि अगर ये चार है तो ये भी चार होगा। तो पीटी का जो आपसे मान पूछ रहा है ये कितना आ जाएगा, आठ के बराबर होगा। ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ये बढ़िया क्वेश्चन है। इसमें एरिया के बारे में पूछा गया है कई बार कि इसका एरिया बताना है, जबकि इसका एरिया दे दिया जाता है या कंप्लीट पैरेललोग्राम का एरिया दिया जाता है। तो कंप्लीट पैरेललोग्राम का एरिया का वन हाफ जब करोगे तो ये इसका, इस ट्राइंगल का एरिया आता है। अगर इसका एरिया आपको निकालना है तो ये इसका वन फोर्थ हो जाएगा। ठीक है, आपको ये छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जिनको कि ध्यान रखना है। एक ही क्वेश्चन से जब आप कई क्वेश्चंस को फ्रेम कर पाओगे, कनेक्ट कर पाओगे, तब आपको चीज़ें पूरी की पूरी याद रहेंगी और एग्जाम में भी आप बहुत अच्छा स्कोर करोगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है साइन थर्टी कॉस थर्टी और नीचे में है cos thirty minus sine thirty. तो कॉस थर्टी का मान कितना होता है, root three by two, sine thirty का मान वन बाई टू, नीचे में क्या है रूट थर्टी, ऊपर में प्लस है नीचे में माइनस है, बाई टू से बाई टू तो कट ही जाएगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी। कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई कर दोगे रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर अपॉन में कितना आ जाएगा टू के बराबर। ये वैल्यू सॉल्व करोगे तो ए प्लस बी यानी कि तीन और एक चार प्लस टू रूट थ्री, दो से डिवाइड कर दोगे तो टू प्लस रूट थ्री के बराबर हो जाएगा। ठीक है, और आई थिंक यही वैल्यू आपकी, ठीक है, यही इतना। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, फोर्टी टू पे आ जाओगे, साइन थीटा अपॉन में वन माइनस कॉट थीटा है, कॉस थीटा अपॉन में one minus sine theta tan theta. तो कॉट थीटा को ओपन करोगे कॉस अपॉन साइन, नीचे में क्या बन जाएगा sine theta minus cos theta, upon में साइन ऊपर चला जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी सेम हो जाएगा, ऊपर में कॉस स्क्वायर हो जाएगा, नीचे में कॉस थीटा माइनस का साइन थीटा बन जाएगा। ठीक है, तो माइनस साइन अगर कॉमन ले लूँ तो ये प्लस हो जाएगा, यहाँ पे प्लस में हो जाएगा sine theta minus cos theta. तो एलसीएम लोगे तो नीचे में बचेगा sine theta minus cos theta और ऊपर में क्या बन जाएगा sine theta plus cos sine square theta plus cos square theta, जो कि वन हो जाएगा। तो one upon sine theta minus cos theta, ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपको देखो क्या बोला है, साइन ए और ये है सेक ए, इसकी वैल्यू इस तरह से दी गई है वाई माइनस कॉसेक ए के बराबर। तो आपको y times x square minus one का मान किसके बराबर होगा ये आपको बताना है। अच्छा देखो साइन ए है और यहाँ पर क्या है सेक ए है, ठीक है, तो आपको y चाहिए और एक्स स्क्वायर माइनस वन चाहिए। तो y जो है ये किसके बराबर है, sec A plus cosec A के बराबर। ठीक है, y जो है sec A plus cosec A के बराबर है और x क्या है sine A plus cos A के बराबर है। ठीक है, x का स्क्वायर करना है, x का स्क्वायर करोगे तो कितना आ जाएगा sine square A plus cos square A, ये वन हो जाएगा, plus two sine A cos A हो जाएगा।
माइनस वन करोगे तो वन से वन कट जाएगा, तो ये two sine A cos A हो जाएगा, और वाई से गुणा करना है आपको किसको, two sine A cos A को। देखो भाई इसमें गुणा कर देंगे वाई में, तो two sine A cos A, जब सेक ए में गुणा करोगे तो ये क्या बनेगा, टू साइन ए बचेगा, सेक ए और कॉस ए के कट जाएगा, और जब कॉस ए के में गुणा करोगे तो साइन ए कट जाएगा, तो टू कॉस ए आपका बचेगा। तो ये sine A plus cos A का मान आपके पास बच रहा है, और sine A plus cos A किसका है, एक्स की वैल्यू है, तो sine A plus cos A x की वैल्यू है, तो ये टू एक्स के बराबर आपका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो क्या है, इसको वन अपॉन में लिखोगे तो वन अपॉन साइन स्क्वायर है, वन अपॉन कॉस स्क्वायर है, तो ये हो जाएगा sine square A cos square A, और ऊपर में तो क्या बन जाएगा, वन बन जाएगा। तो वन अपॉन साइन ए है कॉस ए है, ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा, आ, ये हो जाएगा साइन, ऊपर जाएगा तो सेक ए और कॉस ए के की तरह हो जाएगा। अच्छा सेक ए और कॉस ए के है, ठीक है। अब देखो ये वाली वैल्यू जो है ये किसके बराबर हो सकती है, देखो अगर टेन ए कॉट ए को हम लोग ओपन करेंगे तो ये क्या होगा, साइन ए अपॉन में cos A plus cos A upon में साइन ए, और देखो ये आपका एलसीएम आ जाएगा साइन ए कॉस ए के बराबर, ऊपर में sine square A cos square A बन जाएगा जो कि हमें रिक्वायर्ड है। तो tan A plus cot A यही value sec A cos A के, के बराबर होगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, कॉट स्क्वायर एक्स अपॉन में one plus root three half times three minus root three is equal to cot x, तो एक्स का मान आपको बताना है क्या होगा। अच्छा देखो टेन में जीरो की वैल्यू जीरो होती है, नाइन्टी की वैल्यू इनफाइनाइट होती है, कॉट में ज़ीरो की वैल्यू इनफाइनाइट होती है ना, तो कॉट ज़ीरो कभी नहीं होगा और नाइन्टी की वैल्यू कितनी होती है, ज़ीरो होती है। अच्छा तो अगर पहले ऑप्शन से जाएं तो नाइन्टी है एक ऑप्शन, तो नाइन्टी यानी कि रखने पर ये ज़ीरो हो जाएगा, ये ज़ीरो तो ये ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, तो ये तो फिट नहीं बैठ रहा, तो पहला ऑप्शन नहीं होगा, नाइन्टी जिसमें भी है वो ऑप्शन नहीं हो सकता, ठीक है। तो आपने कहा पाई बाई सिक्स और pi by four, pi by four कितना होता है, वन होता है, तो पाई बाई फोर अगर वन होता है तो ये यहाँ पर पुट कर देते हैं, तो वन रखने पर ये वन हो जाएगा, यहाँ भी वन हो जाएगा। तो ये जो वैल्यू है ये कितनी लिखी हुई है, देखो इसको मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है। तो ये है three by two minus root three by two, और यहाँ पर कितना आएगा one by one plus root three, तो ऊपर में अगर मैं गुणा कर दूंगा तो रूट थ्री माइनस वन से गुणा होगा, नीचे में तो ये टू आ जाएगा, तो ये रूट थ्री बाई टू आ जाएगा। तो यहाँ पर रूट थ्री बाई टू से कट जाएगा, थ्री बाई टू में माइनस वन बाई टू करोगे तो ये वैल्यू वन आएगी जो कि सेटिस्फाई कर रहा है, तो ये पाई बाई फोर तो इसका आंसर होना चाहिए। अब चेक करते हैं पाई बाई सिक्स यानी कि कितना होगा, थर्टी डिग्री, क्या ये सेटिस्फाई कर रहा है। तो टेन थर्टी कितना होता है वन बाई रूट थ्री और टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, तो कॉट थर्टी कितना होगा रूट थ्री के बराबर। तो कॉट स्क्वायर एक्स यानी कि अब मैं इसी को यहाँ पर चेक कर रहा हूँ, तो कॉट स्क्वायर एक्स यानी कि रूट थ्री का स्क्वायर तीन बटे में कितना है, आपने कहा इसको सॉल्व कर लेते हैं सीधे से, root three minus one by two हो जाएगा, यहाँ पर वन बाई टू है, थ्री माइनस रूट थ्री है। देखो थ्री माइनस रूट थ्री इसको भी लिख सकते हैं, तो हाफ है तो यही वैल्यू बचेगी, थ्री माइनस रूट थ्री है ना, बाई टू तो आ ही जाएगा। और ये वैल्यू किसके बराबर है, कॉट एक्स के बराबर। कॉट एक्स की वैल्यू कितनी होती है, आपने बोला कॉट ये रूट थ्री के ही बराबर होती है, तो क्या ये रूट थ्री के बराबर बन रहा है, तो ये तो रूट थ्री के बराबर नहीं बन रहा है, है ना, तो ये तो सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। तो पाई पे कितना होगा, अब देखो पाई पे वैल्यू कितनी होगी, ज़ीरो पर कितना है, ये इनफाइनाइट है, है ना, ज़ीरो पर इनफाइनाइट है, और नाइन्टी पे कितना है, नाइन्टी पे आपका ज़ीरो है। तो यहाँ पर ये माइनस इनफाइनाइट की तरफ जाएगा, तो ये प्लस इनफाइनाइट है या माइनस इनफाइनाइट है। तो आपने कहा पाई बाई फोर तो दोनों ही केसेस में है, लेकिन हाँ थर्टी पर ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, है ना। थर्टी पर एक बार चाहो तो फिर से चेक कर लो, कॉट स्क्वायर एक्स हो जाएगा कितना, तीन, रूट थ्री प्लस वन है, रूट थ्री माइनस वन से गुणा करोगे तो थ्री माइनस वन टू हो जाएगा, रूट थ्री माइनस वन आ जाएगा। यहाँ पर half three minus root three करोगे तो ये वैल्यू भी जो लिखी हुई है थ्री माइनस रूट थ्री ही है। आ, अच्छा यहाँ पर जोड़ा जा रहा है, घटाया नहीं जा रहा है, तो जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, three minus root three, three minus root three है, तो ये तब भी थ्री माइनस रूट थ्री ही बन जाएगा। तो थ्री माइनस रूट थ्री अगर आप इसमें से जोड़ दोगे तब तो तभी ये इतना ही थ्री माइनस रूट थ्री आएगा, जबकि यहाँ पर रूट थ्री है, तो ये आपका कॉट एक्स की वैल्यू सेटिस्फाई नहीं करेगा। तो आई थिंक यही फिर फोर्थ ऑप्शन ही इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, आपको दिया गया है सब कुछ, कितनी राशि किराए पर व्यय से कच्चे माल पर व्यय अधिक है। ठीक है, तो किराए पर व्यय से कच्चे माल पर व्यय अधिक है, तो किराया कितना है, आपने कहा रेंट है नाइन परसेंट, रॉ मटेरियल आपका कितना है सत्रह परसेंट, तो कितना अधिक है, तो ये आप निकाल सकते हो आठ परसेंट है ना, तो आठ परसेंट अधिक है, तो आठ परसेंट टोटल एक्सपेंडिचर कितना है, एक सौ छत्तीस हज़ार का आठ परसेंट निकाल दोगे, एक सौ छत्तीस हज़ार है तो एक जीरो आठ परसेंट हो गया, जीरो से जीरो काट दिया, तो आठ एक बार जीरो आएगा, आठ छंग अड़तालीस आएगा, तो यहाँ पर आपका चार बचेगा, है ना, आठ चौबीस आठ तीन आठ दूनी आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस हो जाएगा, तो चौबीस और चार ये अट्ठाईस, दो आ जाएगा, आठ दो दस, तो दस आठ सौ अस्सी ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बोला कंपनी द्वारा फर्नीचर और अन्य पर किए गए व्यय, कुल व्यय क्या है। ठीक है, फर्नीचर और अन्य, तो फर्नीचर पे जाओगे तो ये है फोर्टीन और अन्य कितना है ट्वेंटी, तो चौंतीस परसेंट की वैल्यू आपको बतानी है, तो चौंतीस परसेंट किसका, एक सौ छत्तीस जीरो का, तो ये वैल्यू आ जाएगी एक जीरो छः चौको चौबीस के यहाँ पे आएगा चार, ये एक ही ऑप्शन में है, आपका आंसर आ गया। किराए पर किए गए व्यय के लिए वेतन पर किए गए व्यय का अनुपात क्या है। ठीक है, किराए पर व्यय और वेतन पर व्यय, तो किराया कितना है, आपने कहा रेंट है नाइन और वेतन यानी कि सैलरी आप देते हो तो नौ और चालीस का रेशियो है, है ना, तो नौ और चालीस या चालीस और नौ, तो ये एक ही ऑप्शन आपके पास है। अगला क्वेश्चन बोला है फर्नीचर और किराए पर किए गए कुल व्यय और अन्य पर किए गए कुल व्यय द्वारा बनाए गए केंद्रीय कोणों का अंतर। तो फर्नीचर और किराया, फर्नीचर आपका कितना है फोर्टीन और किराया कितना है नौ, तो चौदह और नौ तेईस परसेंट हो गया। ठीक है, और किसका बताना था, और अन्य पर किए गए कुल व्यय द्वारा बनाए गए केंद्रीय कोण। What is the difference in degrees in the central angle formed by total expenditure incurred on furniture and rent and expenditure incurred on others. तो अदर्स पे कितना है, 20 है, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो भी मल्टीप्लाई करते हैं, देखो कितने से मल्टीप्लाई करते हैं, अपॉन में 100 होता है तो गुणा करोगे इसी में 360 से, ये भी अपॉन में 100 होता है, गुणा करोगे 360 से, तो ये 100 अपॉन 360 तो कॉमन ले सकते हो, है ना, या फिर इसको आप कह सकते हो कि अट्ठारह बटे पाँच मैं कॉमन ले लूँ, तो अट्ठारह बटे पाँच कितने का, 3 का, तो ये आपकी वैल्यू आ जाएगी अट्ठारह चौबीस, अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तिया चौवन, है ना, तो चौवन बटे पाँच के बराबर, तो चौवन बटे पाँच, या फिर ये आपका कितना आ जाएगा ग्यारह से थोड़ा सा कम, तो 10.8, ये केंद्रीय कोणों का अंतर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, परिवहन का एक नया व्यय जोड़ा गया है, ठीक है, परिवहन का एक नया व्यय जोड़ा गया है, इस व्यय को पूरा करने से अन्य सभी व्यय कम हो गए हैं। यदि परिवहन पर किए गए व्यय द्वारा बना केंद्रीय कोण 72 डिग्री है, तब कितनी राशि रुपए में अन्य के लिए अन्य सभी खर्च कम हो जाते हैं।
तो बेसिकली यहाँ पर आपको बहत्तर डिग्री की वैल्यू बतानी है किसका, एक सौ छत्तीस हज़ार है, इसका बहत्तर डिग्री की वैल्यू निकाल दोगे तो ये कितना आ जाएगा तीन सौ साठ, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, छत्तीस से दूनी बहत्तर, तो एक सौ छत्तीस का दुगना कितना हो जाएगा छः दो जीरो, है ना, और छः दूनी बारह के दो हासिल लगेगा एक, तीन दूनी छः और एक सात, और ये हो जाएगा दो, तो दो सौ बहत्तर दो जीरो इतना आपका जो व्यय होगा वो बाकी सभी से कम हो जाएगा और ये इसमें ऐड हो जाएगा, ठीक है। Thank you for watching guys.